हरे Krishna. OPPENHEIMER वैज्ञानिक, उनके आ-, मूल आधार पे जो मूवी बना है उसका Bhagavad-Gita से क्या दृष्टिकोण है। जो OPPENHEIMER movie है, वैज्ञानिक जो है जिन्होंने इनको एटम बॉम्ब का पिता बताया जाता है, रॉबर्ट OPPENHEIMER, उनके जीवन के बारे में एक जीवनी है, बायोग्राफी है। और हम खास करके उस प्रसंग के बारे में चर्चा करेंगे जब उन्होंने, अ, Bhagavad-Gita को कोट किया था। जब जो एटम बॉम्ब उनके और उनके साइंटिस्ट के टीम ने बनाया था, जब उसका विस्फोट हो रहा था मैक्सिको, न्यू मैक्सिको में, अ, डेजर्ट में, ट्रिनिटी, ट्रिनिटी टेस्ट उस टेस्ट का नाम था, तब उन्होंने Bhagavad-Gita के 11वें अध्याय का 33वां श्लोक जो था वो कोट किया था, कालोस्मि लोकक्षयकृत प्रवृद्धो। तो अभी वो हम चर्चा करेंगे। मैं 4 डीज यूज करूंगा 2 डी के सेट में समझाने के लिए। ये डिविनिटी अमिड ड्यूअलिटी और डायरेक्शन अमिड डिस्ट्रक्शन। तो जब ये उन्होंने OPPENHEIMER ने जब ये Gita कोट किया तब वो अचा-, अचानक उनके मन में नहीं आया था। उन्हें जीवन भर उन्होंने Gita का अध्ययन किया था। जब वो पहले Gita, अ, विज्ञान पढ़ रहे थे, वो साइंटिस्ट बनने के लिए हार्वर्ड में, तभी उनकी ईस्टर्न फिलोसॉफी में बहुत रुचि हो गई और तभी उनको जो Bhagavad-Gita के बारे में पता चला तो वो इतने आकर्षित हुए Bhagavad-Gita से कि उन्होंने संस्कृत सीख लिया 1933 में, जाकि वो Bhagavad-Gita को ओरिजिनल लैंग्वेज में पढ़ सके। और अपने जीवन में जो उनको बहुत प्रभाव किए जो ग्रंथ, उनमें से 10 ग्रंथ जो टॉप थे उनमें से उन्होंने Bhagavad-Gita को टॉप में बोला था उन 10 में। और फिर साथ-साथ जब, अ, अमेरिका के सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय जो प्रधान, अ, अध्यक्ष रहे थे, अ, एफडीआर फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, उनकी मृत्यु हुई थी, उनके मेमोरियल सर्विस में OPPENHEIMER ने Gita डिस्ट्रीब्यूट किया था अपने मित्रों को, ताकि वो जो मृत्यु है उसको समझ सके। तो Gita का वो अध्ययन करके कई बार वो उसमें आश्रय लेते थे और उन्हें ऐसे बताया कि ये this is the most beautiful philosophical song ever written, सबसे सुंदर फिलोसॉफिकल गीत है ये। तो, तो वो जिस कुछ ग्रंथ को उन्होंने पढ़ा था वही ग्रंथ का उन्होंने आश्रय उस समय लिया जब वो विस्फोट हो रहा था। तो जब विस्फोट हो रहा था तो एक तरह से एक वो विस्मय था, वो एक वंडर था कि इतना, इतनी सारी शक्ति है, इतनी बड़ी शक्ति है वो। और फिर उसके साथ साथ भय भी था, उसके बाद में साथ साथ हॉरर, एक आतंक जैसे भी था कि ये कितनी बड़ी शक्ति है, कितना विनाश कर सकती है। तो ये दोनों भावनाएं जो एक तरह से विरुद्ध दिशा में जा रही है, उन दोनों भावनाओं को कैसे समझा जा सकता है। तो तभी Bhagavad-Gita में ऐसे ही प्रसंग आता है, उसको उन्होंने याद किया था OPPENHEIMER ने। जो 11वें अध्याय में जब अर्जुन भगवान के विराट रूप का दर्शन करते हैं तो पहले तो उस रूप को देख के उनके मन में बड़ा विस्मय होता है कि ये जो है ये क्या है, ये इसका कोई अंत नहीं है, कोई शुरुआत नहीं, ना अंतम न मध्यम न पुनस्तवादि न बस स्पृशम दीप्तिमंतम, ये आसमान तक जा रहा है। बड़ा विस्मय होता है। पर बाद में वो देख रहे होते हैं इस विश्वरूप को, तो तभी उनको देखता है कि कैसे उसमें से अग्नि निकल रही है, सारे जो योद्धा वहां पे आए हैं उनका विनाश हो रहा है। तो फिर जब वो ये देखते हैं तो फिर उनको भय होने लगता है। तभी वो सवाल पूछते हैं कि आप कौन हो, और उसके जवाब में जो भगवान बताते हैं वह यह श्लोक है। तो ये श्लोक है जो OPPENHEIMER ने कोट किया था, कालोस्मि लोकक्षय प्रवृद्धो, तो मैं काल हूं, जो महाभारत की सीरीज में आता था, मैं काल हूं हमेशा शुरुआत में आया करता था, और विश्व के लोक संहार के लिए मैं यहाँ पे आया हूं। तो अभी OPPENHEIMER के बाद जो ट्रांसलेशन था Gita था उसका, उसमें वो काल नहीं, मैं डेथ, मैं I am death, death I have become, मैं मृत्यु बन गया हूं। थोड़ा सा अलग भाषांतर था वो। उस समय काल जो होता है उसके अलग-अलग कार्य होते हैं। काल से ही सृष्टि होती है, काल से ही पालन होता है, काल से ही संहार होता है, विनाश होता है। तो अभी उस समय जो काल प्रकट हुआ था वह संहार के लिए था, वो विनाश के लिए था, वो मृत्यु के लिए था। तो इस तरह से काल को मृत्यु के रूप में भाषांतरित करना अनुचित नहीं है, पर वो एग्जैक्टली, वो एग्जैक्ट नहीं है, बिल्कुल बराबर, तंतोतंत बराबर नहीं है वो। तो अभी उस समय जब ऐसे द्वंद्व मन में आ रहा है तो कैसे हमसे बड़ी कोई सत्य है, हमसे बड़ा कोई सत्य है, उसको हम देख रहे हैं और उसको देख के हम कुछ समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो वो OPPENHEIMER ने दिखाया, उनके जीवन से दिखता है वो। अभी दूसरी बात आती है कि ये डिविनिटी अमिड ड्यूअलिटी, ड्यूअलिटी क्या है? उनको एक तरह से आश्चर्य, अचरज, विस्मय लग रहा है, दूसरी ओर से भय लग रहा है कि ये वो एटम बम की शक्ति को देखकर और उसके, उससे जो होने वाला जो विनाश है वो देखकर। और उसके बाद में दूसरा भाग आता है, दूसरा part set direction amid destruction. अभी अर्जुन की भी ऐसी समस्या थी शुरुआत में कि वो युद्ध करे या ना करे, युद्ध करेंगे तो बहुत विनाश होने वाला है, पर शायद युद्ध नहीं करेंगे तो उससे ज्यादा समाज में विनाश हो सकता है, क्योंकि दुर्योधन जैसे अत्याचारी, ईर्ष्यापूर्ण, हिंसक, अधार्मिक राजा को ऐसा राज्य हो जाएगा कोई चुनौती करने वाला है ही नहीं, तो फिर वो क्या करेगा वो सोच के मन कांप उठता है। तो उसको रोकना जरूरी था, और इसीलिए अर्जुन चाहते कि युद्ध ना हो, पर वो युद्ध करना जरूरी था उस समय। वैसे ही जब ये एटम बॉम्ब बनाया गया था तो उससे बहुत विनाश होने वाला था, और ऐसा विनाश न हो तो बेहतर है। पर अगर वो विनाश, वो एटम बॉम्ब नहीं बनाते तो ऐसा द्वंद्व था वैज्ञानिकों के मन में, OPPENHEIMER के मन में भी था उस तरह से कि अगर भी आइंस्टाइन ने जब बताया था वो कि हमें बनाना है ये, अमेरिका को बनाना चाहिए, उसने आइंस्टाइन ने अमेरिका को प्रेसिडेंट को लेटर लिखा था उस समय कि अगर आप नहीं बनाओगे तो जर्मनी काफी करीब आ गया, जर्मनी बना लेगा, और जर्मनी बना लेगा तो ये इसका विनाश हो जाएगा, तो ये हम हार जाएंगे। और हम बाद में पता चलता है कि जो होलोकॉस्ट से लाखों लाखों जीव लोगों को मार डाला गया उसमें, अभी युद्ध में तो लोगों को हमेशा मारा जाता है, पर यहाँ पे जो इंडस्ट्रियल एफिशिएंसी लाई गई मास मर्डर को, ये बड़े ही सिस्टमैटिक, बड़े ही कोल्ड पद्धति से हजारों लोगों को मार डाला, ये, ये बहुत ही घृणास्पद भयावह कार्य है। तो अभी क्या एग्जैक्टली सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो अलाइज और एक्सिस पावर्स थे, क्या उनकी परिस्थिति पांडव और कौरव के समान है? उसके बारे में उसको री एग्जामिन करना पड़ता है। पर महत्वपूर्ण चीज जो है कि ऐसी परिस्थिति में कोई लोग कह सकते हैं कि Bhagavad-Gita तो प्राचीन ग्रंथ है, उसका आज के मेरे जीवन में क्या संबंध है। पर जब जो वैज्ञानिक आएंगे, जो समाज में जो बड़ा युद्ध चल रहा है उसका सामना कर रहा है, उस समय उसको Gita से मार्गदर्शन मिल रहा है। तो Gita कितना रेलेवेंट है, Gita में कितना हमें मार्गदर्शन देने की क्षमता है, वो इससे हम समझते हैं। और Gita की जो शुरुआत है वो कब मार्गदर्शन दे रहा है कि जब when good people have no good choices. Arjun एक अच्छे व्यक्ति है पर उनको कोई अच्छा कार्य करने का मौका ही नहीं है उस समय, कि सारे पर्याय जो है एक तरह से बुरे ही है। युद्ध करे तो बुरा है, युद्ध न करे तो बुरा है, हारे तो बुरा है, जीते तो बुरा है। उसी समय हम सिर्फ आगे देखें तो, तो हमें सिर्फ अंधेरा दिखेगा। तो Gita कहती है केवल आगे मत देखो, ऊपर देखो। पहले आप देखो कि भगवान की योजना है, और विध्वंस भी अगर जगत में हो रहा है तो भी भगवान की योजना आगे बढ़ती रहती है। और अगर हम सेवा भाव से हमारा धर्म करते हैं, भक्ति के भाव से हम कर्तव्य करते हैं, तो जैसे अर्जुन को भी Gita से मार्गदर्शन मिलके उनको सांत्वना मिल गई, ऐसे हमें भी Gita के माध्यम से सांत्वना मिल सकती है और शक्ति भी मिल सकती है। हरे Krishna.